हेलो बच्चों मैं नेहासन उपस्थितूं आपके लिए कक्षा आठ कि पुस्तक वसंत का पार्ट दो ले करके पार्ट दो है आपका लाख की चूडियां बच्चों ये कहानी है इसके लेखा कामतानाथ जी है जो की प्रमकुरूप से उत्तरप्रदेश से रेलेटिड है ठीक पके बनाच के तो इस पारे प्रमकुरूप से ब्रमक तो थो बाख की चूडियां पहनते। तो ऐसमें गाओं में बदलू मुझे सबसे अचछा आद्मी लगता था क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाक की गोलिया बनागर देता था बच्छा ये जो बच्चा है यानि लेखा खुद बता रहा है अपनी स्टोरी बता रहा है लेखा क्या बता रहा है कि वो जिस गाओं में उसके मामा रहते थे उस गाओं में वो जाता था और उस गाओं में एक व्यक्ति था बदर गाम का वो व्यक्ति लाख की चूडिया बना मुझे अपनी मामा की गावं जाने का सबसे बड़ा चाव हैता था क्यूं क्यों हिव्य जब में वहां से लौता था तो मेरे पास धेर सारी kya होती ती इस गोलियां होती ती रंगी do बाबमि जो किसी भी बच्चेकामन मोहले कंकलное कारण मुझे बंदलू को बदलू मामा कहना चाहिए लेकिन जार्ण को बदलू मामा कहते हो जहां कि अगर मा कफन नियुक्त को थो किष्टक।atura बत्रग मा कि ठीट शब्थ से एकिन टार्ज ऑड़ों आ ये माँ है माश अभद साथ में ही नाम का व्यक्ति था वह की मामा की गाऊंगा नहींBy tá क्या लेकिन वह सी अघ्रिक सब्सक्राइब हो माँ माँ करते थे तो क्यूं करते थे पुराना नीम का वरक्षित लगा था उसी के नीचे बैठ कर बदलू अपना काम किया करता था बगल में भट्टी दहती रहती जिसमें लाख को पिखलाया करता था बदलू जो वेकती है ये एक लखिरा है लखिरा कौर होते हैं जो लाख की चूडियां बनाने का कारिय करते है ये तो बदलू को जो मकान था गाओं में वो और इस ताइब का आंगन बना हुआ है उस आंगन की अंदर ऑस नीम के वरक्षिक के नीचे वह अपना सारा काम किया करता था च्छाया में बैठकर अपना काम किया गरता था और वहीपर पासमें आग की भट्टी देख़ती रह जिस पर लाख के बैसे सलाख के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता था जब लाक को पिगलाता था वैच्चो आप किसी लाक लाख की चूडियों वाले के दुकान पर जाते हो तो आप देखेंगे कि इतना लंबा तो डंडा होता है उसको आघ में गरम करके उसको पतला किया जाता है कि विदन आगरे एंप से अकषक बना तो वही तो वहीιο् guar है चोरी का पांत ने 4-6 विभिन आकार के बैलन नुमा मुंखेरिया रखी रहती थी जो आगे से कुछ पतली और पीचे से मोटी होती थी हमारी प्रतेक जो महिला होती उसका हाथ का साइस अलग-अलग होता है उस हाथों के अकॉर्डिक वहाँ पर बेलन नुमा जो मुंगेरे आती वो होती थी उनको साचे में ढाल करके वो उनका आकार बनाता था लाख के चूड़ी का आकार देकर वहाँ उन्हें मुंगेरियों पर चड़ा कर गोल और चिकना बनाता और तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियां बना चुकने के बार वहाँ उन पर रंग करता था बदलो ये कार्य सदा ही एक मच्छीय पर बैठकर किया करता था बच्छों मच्यय के ओता है खाट जो ये गाउन में बिचाई जाती जो की अलग अलग प्रकार के जो निवार होती उससे बनाई जाती उसे मच्छीय आ गेते हैं तो हमेशा वह का ले किया करता था वह मच्छीय पर बैठकर करता था जो बहुत ही पुरानी थी बगल में ही उसका हुक्का रखा रहता था जिसे वे बीच-बीच में पीता रहता था गाउं में मेरा दौपैर का समय अधिकतर बदलू के पास बीचता वह मुझे लला गहता और मेरे पहुशते ही मेरे लिए तुरंट एक मच्चिया मंगा दिता यानि जैसे ही लेखक वहाँ मंगवा लेते थे फिर है मैं घंटों बैठे बैठे उसे इस प्रकार चूड़िया बनाते देखता रहता लगबग रोच ही वे चार शें जोड़े चूड़िया बनाता पूरा जोड़ा बना लेने पर वे उसे बेलन पर चढ़ा कर कुछ शंट चुपचाब देखता रहता म करे यहीरा बनाने की है सारी बनने की प्रजाती को मनिहार का जाता है था करे पहां कि पीडही घर केली कारी होता रहता है मतलब वह पीडियों उसकी जो दादा थे उसके जो पापा, दादा, परदादा जो थे वो सब यही कारे किया करते थे तो वह भी वही कारे करता तो यह क्या हो गया बेटों बचो पैतरक-पेशा हो गया उनका और वास्तों में वह बहुत ही सुन्दर चूडिया बनाता था उसकी बनाई हुई चूडियों की खपद भी बहुत थी खपद यानि की बहुत जल्दी उठी जाती थी उसकी चूडिया उस गाउं में तो सभी इस्तरिया उसकी बनाई हुई चूडिया ही पहनती थी लेकिन वो चूड़ियों के पैसे नहीं लेता था, उसका आभी तक वस्तू भी निमें काही तरीका था, अर्था जिस महिला को चूड़ी की आवशकता होती थी, वो चूड़ी के बदले उसे कुछ न कुछ वस्तू दे रही थी, जैसे अगर उसने चूड़ा बेचा तो तो बहुत सीधा था, जैसे किसी से जगरते नहीं देखा था, लेखा कह रहा है कि बदल्व जो व्यक्ति था, शादी विवहा के अफ्सरे सब्सक्ते अवर्श ही जगड़ी जित पर गड़ जाता था आखिर सुहा के जोड़े का महत्व ही और होता है मतलब वो विवा के अफसर पर जब अपने चूड़ों का भी निवे करता था तो उन चूड़ों के बदले वो मन मानी राशी पसूल करता था मुझे याद है मेरे मामा की यहां किसी लड़की के विवा पर ज़रा सी किसी बात पर बिगड गया और फिर उसको मनाने में लोहे लग गयते मतलब बरकूर प्रयास करना पड़ाता था उसको मनाने के लिए विवा में इसी जोड़े का मूली इतना बढ़ जाता था कि उसके लिए उसकी घरवाली को सारे वस्तर मिलते knowledge मिलता उसको अपने लिए पगडी मिलती और रुपई जो मिलते सो अलग मतलाब वो इस चूड़े के बदले यानि नव विभाहिता के लिए जब वो चूड़ा देता था तो उस नव विभाहिता के चूड़े के बदले में वो अपनी घरवाली के लिए वसरेयने अपनी पत्नी के लिए कपड़े लेता था बहुत सारा अनाज लेता था और अपने लिए पगड़ी लेता था और रुपय भी उसको मिलते थे यदि संसार में बदलु को किसी बाद से चिड़ थी तो वह थी काच की चूड़ियों से अगर वो किसी महिला को काच की चूड़ी पहनते वे देखता था तो उसके तन बदन में आग लग जाती थी उसको बहुत बुरा लगता था कि यह महिला ने काच की चूड़ीया क्यों पहनी है यदि किसी भी स्री के हातमों से काच की चूड़िया देख जाती थी तो वह अंदर ये अंदर पुर उतता और कभी अभी तो दो चार बाते भी सुना देता था मुझसे तो वे घंटो बाते किया करता कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता कभी मेरे घर के बारे में और कभी योही शहर के जीवन के बारे में पूछा करता मैं उसे कहता कि शहर में सब काच की चुड़िया पहनते हैं तो वो उत्तर देता शेहर की बात और है लला वहाँ तो सभी कुछ होता है वहाँ तो और ते अपने मरत का हाथ पकड़ कर सडकों पर गूमती भी है और फिर उसकी कलाईया नाजुग होती है न लाख की चूडिया पहने तो मोच ना आ जाए तो काच की चूडिया जो होती है वो थोड़ी हलकी होती है लाख की चूडिया थोड़ी सी भारी होती है इसलिए आपर उसने व्यंगी किया है कि शेहर की जो महिलाएं होती है उनकी कलाईया नाजुग होती है लाख की चूडियों का भार वहन नहीं कर पाएंगी कभी-कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खातिर भी करता जिन दिनों उसकी गाय के दूद होता वे सदा मेरे लिए मलाई बचाता रखता और आम की फसल में तो आम की फसल में मैं रोज ही उसके यहां से दो-चार आम खाता जब बदलू है उसके घर में जब लेखा काता था अगर उसके गाय दूद देने वाली होती थी तो दूद की मलाई वो हमेशा लेखा के लिए बचा कर रखता था और जब भी आम की खेती होती थी तो आम कुछ आम बचा करके वो उसके लिए भी रखता था परंतो इन सब बातों के अतरिक जिस कारण में मुझे अच्छा लगता था वह यह था कि लगबग रोज ही मैं मेरे लिए एक या दो लाख की गोलियां बनाया करता था मैं बहुदा हर गर्मी की छुटी में अपने मामा के यहां जाना चाहता था और एक आद महीने वहां रहकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता परंतो दो तीन बार ही मैं अपने मामा के यहां गया होंगा कि तभी मेरे पिताजी एक दूर के शहर में बदली हो गई यानि लेखक के जो पिताजी है वो गौर्मेंट सर्वेंट है सरकारी करमचारी है और उनका जो तबादला उनका जो स्थानांत्रन होता है वो कहीं दूर हो जाता है और एक लंबी अवदी तक मैं अपने मामा की गाउं न जा सका और एक बहुत लंबे समय तक लेखक जो है अपने मामा की गाउं नहीं जा पाता तब लगबक आठ दस वर्षों के बाद जब मैं वहां गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की गोलियों में मेरी रूची नहीं रह गई थी जब बच्पन में लेखक अपने मामा की जाता था तो उसकी गोलिया थी लाख की गोलिया वह बहुत अच्छी लगती थी लेकिन आठ दस वर्षों के बाद में लेखक बड़ा हो गया और अब उसे लाख की गोलियों में कोई रूची नहीं नहीं रहा लेकिन जब वह जब अते गाउं में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान आया जब वह बच्पन में जाता था तो सबसे पहले क्या ध्यान आता था था बदलू के कर जाने का ताकि वह वहां से रंग बरंगी राख के गोलिया खटी कर सके लेकिन इस बार जब लेखक आया आट तो में मैंने लाख की चूडिया देखी तब एक दिन अचानक मुझे बदलू का ध्यान होया जब उसने गाउं के महिलाओ को काच की चूडिया पहने वे देखा तो से अचानक ध्यान आया बदलू का बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आंगन में फि द्धान हो आया और मैंने सोचा कि उससे मिलाओं अते शांको में घुमते घुमते उसके घर चला गया बदलू वहीं चबूत्रे पर नीम के नीचे खाट पर लेटा था बचो जब वह इस बर गाउंव आया था तो इस बार अपने मामा के गाउंव आने पर उसे बदलू का ध्यान नहीं आया उसे बदलू का ध्यान कब आया जब उसके मामा की बेटी खेलते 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 घिसलकर गिड़ गई और इसने जो हाथ मेंकाश की चूड़िया पहने हुई थी उनकाश बदलू अपने घर में नीम के विरुख्ष के नीचे कह पर लेटा हुआ नमस्ते बदलू का का मैंने कहाक लेकख ने नमस्ते नमस्ते बही ने वापस उत्तर दिया उसने मीरी नमस्ते को उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठ गया परन्तु उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मीरियो निहारता रहा आप किसी को दस साल बाद मिलोगे तो शायद ही आप उसे पहचान पाओगे वही इस्तिति यहां पर हुई जब लेकश 10 साल बाद महाँ पर आता है गाउ में बदलू से नमंशKार करता है तो बदलू से नहीं पहचान पाता है मैं हूं जनारदन काका आपके पास से गोलिया बनवाकर ले जाता था मैंने अपना परीचे दिया उसने बताया कि मैं जनारदनु काका जो पच्पन में आपसे लाक की गोलिया बनवाकर के लिए जाया करता था बदलू फिर भी चुप रहा मानो गया अपने इस्मृती पटल पर अतीत के चुत्र उताराओ और तब एक दम बोल पड़ा आओ आओ लला बैठो बहुत दिन बाद गाव आए हो अब यहाँ पर बदलू का पता चला उसकी स्मृती में आई बात कि हाँ ये वही बच्चा है जो मुझसे गोलिया बनवाकर के लिए जाता था तो उससे पहचान गया और बोला कि हाँ बेटा आओ और आकर बैठो गाव कब आए इस तरही से इनकी बाद शिरूई हाँ इदर आना नहीं हो सका का का मैंने चार पाई पर बैठते हैं उत्तर दिया अब इसके उत्तर में इसने क्या कहा लेखक ने कि हाँ इदर आना नहीं ह सकता था मैंने चार पाई पर बैठते हैं उत्तर दिया तो इस तरीका जब वारतालाप हो रहा है दोनों के बीच में तो बात आगे बढ़ती है कुछ देर फिर शांती रही मतलब अभिवादन के बाद में दौना चुप हो गए मैंने इधर उधर द्रश्टी दोड़ आई ना तो मुझे उसकी मचिया ही नजर आई ना ही भटी जिस मचिया पर बैठ करके जिस खाट पर बैठ करके वो अपना काम किया करता था ना तो लेकक को वो खाट नजर आई और ना ही वो भटी नजर आई जिसमें वो लाक को पिढलाया करता था आजकल काम नहीं करते काका मै मेरी बनाई हुए कोई पूछे तब तो गाउं-गाउं में कांच का प्रचार क्या ही है। वह कुछ देर चुप रहा। जब उसने बात बता है कि इस घाउं में तो लाख की जिंदे को कांच की चूडियों प्रचार हो रहा है। हमेला काच की चू्रिया पहने लगी है उसके बाद वह कुल चुप होता है मतलब जो सुंदरता १ काच की चूड़ीयों में थिक आधा होता नहीं हुते लेकिन और खतरनाक होता है बड़ी जल्दी तूट जाता है मैंने कहा क्यों क्योंकि उसने अपनी मामा के लड़की को देखा तो उसके चोट लगी थी नाजुक तो फिर होता ही है लला कहते कहते उसे खासी आ गई और वे देर तक खासता रहा मुझे लगा उसे दमा है जब बदलू खास रहाई थी ने खास वर्दा वस्ता में उसकी कमजोरी उसके शरीर पर सांथ दिखाई देने लगी जाने कैसे उसने मेरी शंका भाप लिण पता नी उसे कैसे लगा कि मैं सोच रहूं कि उसे बंद微ंद मैं चुप रहा उसके लगा हूज बहुत बड़ी विधा चिक Congo को कोई बहुत बड़ी बात चुपा रखी है मैं देर तक सोचता रहा कि इस मशीन युग ने कितने हाथ काथ दिये कुछ देर फिर शांती रही जो मुझे अच्छी नहीं लगी कहने का मतलब यह जो कार्दिय लाग की चूडिया बनाने के लिए बद्रू खुद किया करता था उ चुछ देर शांती रहती है आप की फसल अब कैसी है काका अब लेखक ने फिर उससे उत्तर प्रश्न किया कि अब आम की फसल कैसी है कुछ देर बाद मैंने बात का विशे बदलते होई पुछा जहां लाग की चुड़े का विशे चल रहा था वो बदल गया और आप आम की अच्छी है लला बहुत अच्छी है उसने लहक कर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज दी अरी रज्जो लला के लिए आम तो लेया उन्होंने पी बेटी को आवाज दी बदलू ने और उनके लिए लेखक के लिए आम मगा है फिर मेडी और मुखातिब होकर माफ करना लला तुम्हें आम खिलाना भूल गया था क्योंकि बच्छमन में लेखक को बदलू आम खिलाया करता था तो वह बात जब याद आती है तो उससे शमा मांगते है नहीं नहीं काका आम तो इस ताल बहुत खाए है वाव वाव बिना आम खिलाय कैसे जाने दूंगा तो तुमको जब लेखक मना करता है तो वह कहते है कि नहीं नहीं मैं तुम्हें अभी नाम खाय थोड़ी जाने दूंगा मैं चुफ हो गया मुझे वे दिन याद हुआ है जब मेरे लिए मलाई बचा कर रखता था गाय तो अच्छी है ना काका मैंने पूछा लेखक ने पूछा कि तुम्हारे गाय तो अच्छी है ना काका गाय कहा है लला दो साल हुए बेच दी कहां से खिलाता अब जब उसका व्यापार ही बंदो गया जब उसका लाख की चूडिया बनाने का जो व्यवसाय था वही बंदो गया तो वह कहां से गाय को खिलाता कहां से गाय को पालता इसलिए उसने गाय को बेच दिया और गाय को बेचे वए दो साल हो गये इतने वे रज्जों उसकी बेटी अंदर से एक दलिया में धेड़ से आम ले आई अब जब वो एतने सारे आम लेकर की आई तो डेखक बुला ये तो बहुत है का का इतने कहां खा पाऊंगा मैंने कहां वह वह हस बड़ा शेहरी ठेहरे ना मैं तुम्हारी उमर का था तो इसके चौगने आम एक बखत में खा जाता था मत हिंदूरिवाले देना देखो लला कैसे हैं इसी साल यह पेड़ तयार हुआ है उसने अपने बेटी को कहा कि ठीक है इतने इतने सार आम नहीं लेकर जाए से दो और वह उसके कहते हैं लेखक से कहते हैं कि लला यह नए पेड़ के आम है रज्जों ने चार पांच आम अंज तूरिया बहुत ही फब रही थी माना कि गाउं कि सारी महीला काच की चूरिया पहनने लगी ते लेकिन उस से अपनी बेटी को लाक की चूरिया पहना रहे थी और उन लाक की चूडियों चलाया मुझे प्रसनता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी दी उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा न था कि आसानी से तूट जाए मतलब जहां गाओं में प्रतेग महिला के हाथों में कांच की चूड़ियों ने स्थान ले लिया था वहीं बदलू द अभिमान को बनाये रखना चाहिए तो यह थी हमारी कहानी कौन सी लाख की चूड़ियां आपसे फिर मिदेंगे नेक्स्ट चप्टर के साथ धन्यवाद